Question 37 is study का दूसरा question देखिए A circus, the world circus has the same route as circus In a closed circular area, various entertainment acts including human skill and animal training are presented before the crowd यहाँ पर जो circus होता है उसके अंदर आप जानते हैं कि बहुत सारी human activities, joker या फिर elephant का जिखाई जाती हैं लोगों का entertainment किया जाता है The circus, अब यहाँ पर इस circus के बारे में question है This circus tent is cylindrical up to a height of 8 meter एक जो cylindrical part है, अब अब जब circus को देखेंगे, जैसा कि picture भी दिखाई दे रही है question में नीचे वाला part जो है वो cylindrical होता है और उपर जो है वो conical होता है आपका तो यहाँ पर जो उसके cylindrical part की height है, वो 8 meter है मैं यहाँ पर लिखूँ इसे, यहाँ पर जो आपका cylindrical part है, उसकी height है 8 meters 8 meter यह height है अब यहाँ पर जो इसके उपर है conical part इस तरीके से conical part है, यहाँ से आप इसे ड्रा करना चाहें अब वो क्या कह रहा है, and conical above it, the diameter of the base is 28 meter यह इसका जो diameter है, वो 28 है, तो यह radius आपको मिल जाएगा तो आप यहाँ पर कह सकते हैं, diameter of con and cylinder दोनों का same ही होगा, that is 28 meter and radius of con and cylinder, दोनों की जो same रहेगी, जिसे हम notation r दे रहे हैं, वो हो जाएगी 14 meter, इसका half, 14 meter इनकी radius होगा, अब वो कह रहा है, कि the height of 10 is 18.5, इस पूरे की जो height है ना, वो 18.5 है, जो complete height है, complete height को अगर मैं लिखना चाहूं, तो वो complete height है आपके पास 18.5, अब जो cylinder की height है, वो 8 है, तो मैं कौन की height लिख सकता हूं यहाँ पे, मैं लिखूं height of cylinder, height of cylinder को यदि मैं लिख रहा हूं, small h, that is 8 meter, and height of कौन क्या हो जाएगी, height of कौन जो, जिसको मैं capital H से लिख रहा हूं, 18.5 minus 8 is 10.5 meter, यानि कौन की अगर हम height लिखना चाहें न, तो 10.5 meter होती है, अब अगर हमसे जो question है, वो इसी की according पूछेगा, based on the above, answer the following question, पहला, find slant height of the conical part, इस conical part की हमें slant height बतानी है, तो slant height निकालनी के देखे, इसे ये R है, ये H है और ये L है, यहाँ पे बनता है 90 degree का angle, इस 90 degree के angle में आप PGT लगा सकते हैं, पहला question, slant height, जिसको की हम नाम दे रहे हैं L, वो होता है root H square पलस R square, अब जो H है, that is 10.5 का square, R है, that is 14 का square, 14 का square हमने easily निकाल लिया 196, इसको ना आप ऐसा लिख लो, point अटाने के लिए नीचे 10 लिख लें, यहीं पे लिख देते हैं, 105 upon 10 का square, अब 105 का square कर लो आप, तो 105 का square कितना हो जाएगा, 105 का square हो जाएगा, that is 5, 2, 10, 1, 1, 10, 0.25 यह आगया, और इसमें 196 एड कर लो गया, तो 19, 25 हो जाएगा, क्योंगी 100 रहेगा, और 196 इसमें एड कर लेंगे, तो हमारे पास कितना आजाएगा, that will be 0.25, और यहाँ पे आगया 6, 306.25, टोटल को हमने एड कर लिया, तो 306.25 आगया, अब यहाँ से point को हटाने के लिए न, हम क्या कर सकते हैं, 306.25, ओवर 100, ऐसा लिख सकता हूँ, और इस 306.25 का मैं अलग से root निकाल लूँगा, और 100 का तो 10 हो ही जाएगा, नीचे, इसका निकाल लेते, पीछे से pairs बनाएगे, 1, 1 जा 1, यहाँ पे आगया 2, 1 का double क्या हो जाएगा 2, पे यार उतरेगा पूरा 206, इसको कर लेंगे, आप यह आई थिंक चला जाएगा, आपका 7 टाइम्स, 7 टाइम्स, यह हो जाएगा, 1, 8, 9, और आप इसे 8 टाइम्स करेंगे, 8, 8, 64, 6, जादा हो जाएगा, 7 टाइम्स से जाएगा, यह हो गया, 16 माइनस 9, 16 माइनस 9 हमारे पास आगया, 7, यहाँ बचा, 9 माइनस 8 टाइम्स, यहाँ पर 17, 25, एड़ कर लेंगे, 34, और यह चला जाएगा, आपका 5 टाइम्स, यह फाइब टाइम्स चला गया, तो यहाँ पर आगया, इस था रूट 175, पॉइंट लगाएंगे, तो 17.5 मीटर, तो जो सेलेंट हाइट है, वो हमारे पास क्या आगई, 17.5 मीटर यहाँ पर आगई, वाइट टिपिकल सी कैलकुलेशन थी, थोड़ा केरफुल ही करेंगे, तो मिल जाएगा, हमने क्या किया, पहले 105 का स्क्यार कर लिया, फिर उसको पॉइंट में कनवर्ट करके, 196 में एड़ कर लिया, आफ्टर गेट, पॉइंट हटाने के लिए नीचे 100 आगया, उपर वाले का अलग रूट निकाला, नीचे वाले का अलग रूट निकाला, तो हमें मिल गया 17.5 मेटर, अब इसके बाद जो next question है, that is, determine the floor area of the tent, आप समझें, floor area, circus बना हुआ है, floor क्या होगा, circular होगा, तो floor area कैसे निकाल सकते हैं हम, floor area is equal to pi r square, pi is 22 by 7, और जो r है वो 14 into 14, 7 to is a 14, और यहां पे आगया 44 into 14, 14 फोर्जा 56, यहां आगया 5, 14 फोर्जा 56 और 5, 61 meter square, तो 616 meter square, इसका floor area हमारे पास आ जाएगा, थार्ड का ए पार्ट क्या कह रहा है हमसे, find area of cloth using making tent, तो tent को बनाने में कितना cloth use होगा, देखिए वो cylinder का curved surface area और tent का curved surface area, उतना cloth उसको बनाने में use होगा, cloth used for making tent, tent को बनाने में कितना होगा, CSA of cylinder plus CSA of cylinder plus CSA of common, आप समझे, cylinder का CSA कितना होता है, वो होता है 2 pi r h, और CSA of common होता है, pi r l, दोनों में r सेम रहेगा, तो pi r हम यहाँ से common ले सकते हैं, pi r हमने ले लिया common, यहाँ बचा 2 h, और यहाँ बचा l, यहाँ बचा गया 2 h, और यहाँ बचा गया l, value जब गया, 22 by 7, r है 14, और 2 h, height of cylinder को हमने small h से नाम दिया है, that is 8, यानि यह हो गया 16 plus l, that is, यह कितना हो गया हमारे पास, l is 17.5, 7 to the 14, यह हो गया 44 into, इसको add कर लेंगे 0.5, 33.5, point को हटाने के लिए नीचे 10 आ गया, 5 to the 10, 67, 2 से 22, अब multiply कर लेंगे इसे 22 into 67, 1474 मीटर स्क्वेर, तो यह हमारे पास इतना cloth इसको huge होगा, 4 cloth जो इसका curve surface area है, वो हमारे पास 1474 आ जाएगा, जो CS से होता है, उतना ही cloth इसको बनाने में huge होगा, इसका जो b part है, third का b, वो क्या कह रहा है हम से, find the total volume of air inside an empty tent, उस empty tent में कितना air contained होगा, that is volume, तो air contained in tent, वो क्या होगा, volume of cylinder, plus volume of cone, दोनों के volume को add कर दें, तो हमें air मिल जाएगी, volume of cylinder होता है, pi r square h, और volume of cone होता है, 1 by 3 pi r square capital h, अब देखो pi r square दोनों में same है, h plus h by 3, दोनों की height अलग-अलग है, 22 by 7 r का square, that is 14 into 14, और height of cylinder है हमारे पास 8, और height of cone है हमारे पास 10.5 by 3, 7, 2 is a 14, यह हो गया, 44 into 14, and यहाँ पे, आप LCM लेंगे 3, 8 is a 24, plus 10.5 by 3, यहाँ पे आगया 44 into 14, add कर लिया तो 34.5, यहाँ 3 है, point हटाने के लिए नीचे 10 आ गया, अब जड़ा cancel करें, 5 से 6 time and 9 time, 5 से 2, 2 से 22, और 3 से, 3 to 6, 23, यहाँ करते हैं, 308 into 23, multiply कर लेंगे, 7084 meter cube, यह उसका air जो उसके अंदर contained है, उसका volume हा रहा है, 7084 meter cube, तो दोनों के volume को sum कर देंगे, तो जो air अंदर contained होगी, उसका volume हमें यहाँ पर मिल जाएगा, कर देंगा जब